दोस्तों बड़ी अपडेट निकल कर रही है। सशस्त्र सीमा बल में जो वैकेंसी निकाली गई थी मई महीने में और आप लोगों ने है जून तक जो है फॉर्म को अप्लाई किया था, जिसमें कई तरह के पोस्ट थे, ट्रेड्समैन, कांस्टेबल की वैकेंसी थी और भी कई तरह के पोस्ट थे। तो उसको लेकर जो है Admit Card जारी कर दिया गया है। इसका जो पीटी पीएसटी होगा वो जो है उनतीस नौ दो हज़ार तेईस यानी उनतीस सितंबर से जो है स्टार्ट हो रहा है। तो इसके लिए आप अपना Admit Card कैसे डाउनलोड करेंगे, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो है एक लाइव डाउनलोड करके बताने वाला हूं, ताकि आप जो है आसानी से समझ सके किस प्रकार से आपको जो है सशस्त्र सीमा बल का जो है Admit Card को डाउनलोड करना है। देखिए फ्रेंड्स, अभी आप इस वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ देखिए डाउनलोड Admit Card का जो है एक ऑप्शन यहाँ पे ब्लिंक हो रहा है और यहाँ पे बताया गया है कि आप जो है Admit Card को डाउनलोड करिए पीटी पीएसटी के लिए, appearing in the PT PST, यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, यानी दौड़ वगैरह होगी, हाइट वगैरह नापी जाएंगे आपके। और यहाँ बोला गया है कि please refer advertisement published in the employment news date 20 May to 26 मई, यानी रोजगार समाचार के 20 मई से लेकर 26 मई के डेट में जो है ये पब्लिश किया गया था एडवर्टाइजमेंट। तो इसी का जो है Admit Card जारी कर दिया गया, जिसमें कई तरह के अलग अलग पोस्ट थे, जैसे कि नॉन जीडी पोस्ट थे, जिसमें आपका जो है एसआई था, उसको एएसआई था, एएसआई स्टेनो था, हेड कांस्टेबल था और जो है कांस्टेबल ट्रेड्समैन के पोस्ट थे। तो इतने तरह के पदों में वैकेंसी निकाली गई थी। अब ये जानते हैं कैसे आपको Admit Card को डाउनलोड करना है। तो इस वेबसाइट पे आप आएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन बना हुआ है क्लिक करने के लिए। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे इस तरह से आपका पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे भी आपको नोट में जो है ये जानकारी लिखा हुआ है, पीटी पीएसटी आपका जो यहाँ पे होने वाला है, जो कि मैंने आपको पोस्ट का नाम बताया, और उनतीस नौ दो हजार तेईस से जो है ये कंडक्ट करे जा रहे हैं। इसका Admit Card आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड के थ्रू डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ देखिए रजिस्ट्रेशन डिवीजन यहाँ दिया गया है, यहाँ डाउनलोड Admit Card का ऑप्शन है, यहाँ रजिस्ट्रेशन आईडी लिखेंगे, यहाँ पासवर्ड लिखेंगे और इस कैप्चा कोड को भर के आप लॉगिन करेंगे। जब आप ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो उस समय क्या होता है कि आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना होता है। जैसे आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन आईडी मिलता है, पासवर्ड मिलता है, तो वही वाला रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड आप यहाँ से लिख के और लॉगिन करेंगे। अगर मान लीजिए आप रजिस्ट्रेशन आईडी भूल चुके हैं तो फॉरगेट रजिस्ट्रेशन आईडी पे क्लिक करके आप इसको फॉरगेट कर सकते हैं। अगर आप पासवर्ड भी भूल चुके हैं तो यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड का भी ऑप्शन है, फॉरगेट पासवर्ड भी आप कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, लॉग इन करते हैं। देखिए हम यहाँ पे जो है तो ये फॉरगेट जो है आईडी पासवर्ड का ऑप्शन है, यहाँ पे पोस्ट आपको चूज करना है कि आप कौन से पोस्ट के लिए फॉर्म भरे थे, फिर mobile number, date of birth, इस कैप्चा कोड को भर के सबमिट करेंगे ना तो आपका जो है forget registration ID and password जो है आ जाएगा ऑप्शन। तो इस तरह से ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप सिर्फ जो है पासवर्ड भूल चुके हैं तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो रजिस्ट्रेशन आईडी और date of birth, captcha code भर के आप फॉरगेट कर सकते हैं अपने पासवर्ड को। तो ये ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। अगर आप मेल चेक करेंगे तो आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। आपको बस मेल आईडी पता होना चाहिए किस मेल से आपने जो है फॉर्म को भरा था। वहां पे आप सर्च करेंगे ना एसएसबी रिक्रूटमेंट तो आपको मिल जाएगा, आपका रजिस्ट्रेशन आईडी वगैरह सब मिल जाएगा, पासवर्ड वगैरह सब मिल जाएगा। अब चलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, जानकारी को लिख के यहाँ पे लॉगिन करते हैं। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, आपका एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ पे दिखाता है और यहाँ पे आपकी जो है जानकारी शो होता है। यहाँ देखिए डाउनलोड Admit Card का ऑप्शन मिलता है, आप डाउनलोड Admit Card पे क्लिक करेंगे। डाउनलोड Admit Card पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपका Admit Card का पीडीएफ डाउनलोड हो जाता है।
और यहाँ पे आपका आवेदन का पद, रोल नंबर, नाम, पिताजी का नाम, आपका श्रेणी क्या है और यहाँ पे आपका जो है जन्म तिथि दिखाता है। और यहीं पे आपको देख सकते हैं दिखा रहा है ये चीज कि आपको जो है किस तारीख को रिपोर्टिंग करना है और कितने बजे आपको रिपोर्टिंग करना है पीएसटी पीईटी के लिए। और यहाँ पे आपका जो है स्थान का नाम दिखा रहा है, वेन्यू कहाँ आपको जो है जाना है पीटी पीएसटी के लिए। तो ये आपका Admit Card है, आप इसे प्रिंट आउट निकाल लेंगे और इसका हार्ड कॉपी लेकर जाएंगे। इसके साथ साथ आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स है, जैसे आपका एप्लीकेशन फॉर्म, ये Admit Card, जाति, निवास और मैट्रिक, इंटर, जो भी आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो सारा चीज लेकर जाएंगे। आधार कार्ड भी ले लीजिएगा, सब चीज आप जो है लेकर जानी है ओरिजिनल, और साथ साथ उसका फोटो कॉपी भी आप जरूर लेकर जाएंगे। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ जो है आपका करेंगे इस एड्रेस पे और इस टाइमिंग के साथ जो है आप पहुंचेंगे, अपना पीएचटी पीएसटी देंगे और आपका वहीं पे Result पता चल जाएगा कि आपका जो है पीटी पीएसटी में सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ। तो I hope friends आप लोग समझे होंगे कि एसएसबी का जो है Admit Card कैसे डाउनलोड करेंगे पीटी पीएसटी के लिए। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई भी समस्या आ रही है Admit Card Download करने में तो आप हमें मेल कर सकते हैं, हमारी टीम आपको जो पूरी मदद करेगी Admit Card Download करने में। और जैसे आपका Admit Card Download होगा आपको आपके ही मेल पे हमारे टीम द्वारा जो है आपका Admit Card भेज दिया जाएगा। I hope friends आपको जानकारी समझ में आया होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।